Hello friends, welcome YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज जो वीडियो ये आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग यानी कि यूपी की तरफ से आपको बहुत ही प्यारी सी जो अपडेट है वो आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। यानी कि यूपी की तरफ से आपको जो परमानेंट आपके यहाँ पर जो स्टाफ नर्स की वैकेंसीज थी उसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे, यानी कि अपकमिंग वैकेंसीज के बारे में डिटेल में चर्चा करने वाला हूँ कि आपको कहाँ से वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले देख लीजिएगा यूपीपीएससी की तरफ से आपको न्यू भर्ती है वो आपकी बहुत ही जल्दी यहाँ पर रिलीज होने वाली है। तो बात करेंगे UPPSC STAFF NURSE RECRUITMENT 2024 का ओवरव्यू यहाँ पर करने वाले हैं कि कौन कौन कैंडिडेट इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे, कब तक एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की इस वैकेंसीज के लिए कौन कौन कैंडिडेट एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल है। सबसे पहले बात देख लीजिए कैटेगरी के बारे में बात करेंगे और डिटेल में चर्चा करेंगे। ऑर्गेनाइजेशन नेम देख लीजिएगा यूपीपीएससी यानी कि Uttar Pradesh public service commission की तरफ से आपकी जो वैकेंसी है वो यहाँ पर करवाई जाएगी। पोस्ट नेम देख लीजिएगा स्टाफ नर्स मेल और फीमेल आपकी यहाँ पर जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिल जाएंगी। बात करेंगे इसके अंदर वैकेंसीज के बारे में, तो इसके अंदर अगर मैं आपको बात करूं तो लगभग आपकी 1500 प्लस आपकी वैकेंसियां हैं वो आपको देखने को मिलेंगी। अब एज लिमिट यहाँ पर देख लीजिएगा, इस वैकेंसीज के अंदर आपकी जो मिनिमम एज लिमिट है वो आपकी रहेगी 21 से लेकर 40, यानी कि मिनिमम 21 ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं और 40 ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। एप्लीकेशन मोड की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ आप सभी के साथ तो ऑनलाइन तरीके से आपका क्या रहेगा, यहाँ पर जो एप्लीकेशन का मोड है वो आपका देखने को मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिएगा सिलेक्शन प्रोसेस आपकी सबसे पहले प्री होगा, फिर उसका मेन होगा, फिर आपकी मेरिट होगी। आप सभी को पता है कि यूपीपीएससी की जो फिलहाल में जो भर्ती उसका मेन कंप्लीट हो चुका है, उसका रिजल्ट अभी पेंडिंग चल रहा है, उसकी ज्वाइनिंग अभी थोड़ा टाइम में हो जाएगी। उसके जस्ट बाद में आपको यूपीपीएससी की तरफ से फिर से एक जो नई भर्ती है वो आपको देखने को मिलेगी और बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं यहाँ पर चर्चा करूँ आप सभी के साथ तो सिलेक्शन प्रोसेस आपका रहेगा प्रियंस, यानी कि सबसे पहले आपका प्री एग्जाम होगा UPPSC STAFF NURSE का, उसके बाद में आपका मेन एग्जाम होगा, मेन एग्जाम के बाद में आपका मेरिट होगा। इस आधार पर आपका क्या होने वाला है, यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो आपको देखने को मिल जाएगा। बात करेंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में कि इस वैकेंसीज की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपकी क्या रहेगी, तो ऑफिशियल वेबसाइट रहेगी U P P S C dot U P dot N I C dot in. क्या है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको दी गई है। आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो एप्लीकेशन फॉर्म भी आपके इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही भरे जाएंगे और उसके बाद में आपको जो आगे की जो अपडेट है वो सभी अपडेट आपको इसकी यूपीपीएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपको यहाँ पर जो देखने को मिलेगी। ठीक है, यानी कि आपको ऑनलाइन तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे, ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपको भरना होगा। बात करेंगे एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में कि कौन कौन कैंडिडेट इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। तो सबसे पहले देख लीजिएगा जो जीएनएम कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी को क्या करेंगे, अप्लाई करने के लिए सक्षम रहेंगे।
जो बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। उसके बाद में जो पोस्ट बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट है वो भी इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। एमएससी नर्सिंग कैंडिडेट है वो भी इस वैकेंसी को क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि नर्सिंग के अंदर जिन्होंने डिग्री और डिप्लोमा कर रखा है वो सभी कैंडिडेट क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि GNM, BSc, post BSc, MSc सभी कैंडिडेट क्या करेंगे, इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे और इस पोस्ट को यहाँ पर क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। यहाँ पर देख लीजिएगा स्टाफ नर्स मेल की भी आपको सेम क्वालिफिकेशन रहेगी और जो स्टाफ नर्स फीमेल की है वो भी आपको यहाँ पर जो सेम क्वालिफिकेशन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यानी कि दोनों के अंदर आपकी सेम प्रोसेस रहने वाली है। दोनों कैंडिडेट क्या करेंगे, सेम प्रोसेस के ऊपर इस वैकेंसीज को क्या करेंगे, यहाँ पर आप अप्लाई करेंगे। उसके बाद में बात करेंगे इसके रिलैक्सेशन के बारे में कि इसका जो एज रिलैक्सेशन है वो आपका किस प्रकार से रहने वाला है, यानी कि आपको गवर्नमेंट के रूप से जो एज रिलैक्सेशन है वो क्या रहेगा। तो यहाँ पर देख लीजिएगा जो ओबीसी कैटेगरी है, ठीक है, ओबीसी कैटेगरी है, ओबीसी कैटेगरी के लिए आपको थ्री ईयर का जो रिलैक्सेशन है वो आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। एससी और जो एसटी कैटेगरी है, एससी एसटी कैटेगरी के लिए आपको यहाँ पर फाइव ईयर का जो रिलैक्सेशन है वो आपको यहाँ पर दिया जाएगा। और उसके बाद में जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए आपको टेन ईयर का रिलैक्सेशन रहेगा। यानी कि इस प्रकार से आपका जो रिलैक्सेशन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा इस वैकेंसीज का, ठीक है। तो आपके लिए यहाँ पर क्या रहेगी, परमानेंट भर्ती रहेगी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता दूं, यूपी की तरफ से आपको वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी, यानी कि फिर से आपको उत्तर प्रदेश की तरफ से परमानेंट आपकी जो स्टाफ नर्स की पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब बात करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म को आपको किस प्रकार से अप्लाई करना है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म कब से भरे जाएंगे, इन सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर क्या करेंगे डिटेल में हम चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिएगा UPPSC STAFF NURSE के एप्लीकेशन फॉर्म की जो प्रोसेस है वो आपकी क्या रहेगी। तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि यूपीपीएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको ओटीआर करना होगा, यानी कि जो वन टाइम रजिस्ट्रेशन होता है, जिन कैंडिडेटों ने पहले, जो कैंडिडेट पहली बार यूपीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे उन कैंडिडेट को लिए यहाँ पर ओटीआर करना होगा और जो पहले भर चुके हैं उनको वहाँ पर दोबारा बार जो रजिस्ट्रेशन है वो आपको करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। तो आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन से यहाँ पर दिया गया है, यानी कि आपको सबसे पहले ओटीआर करना होगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर ऑनलाइन तरीके से आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे। आपको क्या करना है, जो आपको लिंक यानी कि पोर्टल आपको दिया गया है उस पोर्टल के ऊपर आपको क्लिक करना है और वो पोर्टल आपका ओपन हो जाएगा। उसके बाद में आपको वहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल मांगी जाएंगी, आपको पर्सनल डिटेल भरनी है। उसके बाद में आपको एजुकेशन डिटेल भरनी है। एजुकेशन डिटेल के बाद में फोटो और साइन करने और फोटो और साइन करने के बाद में आपको फाइनली पेमेंट फीस करनी है और पेमेंट फीस के बाद में फाइनली आपको वहाँ पर अपलोड कर देना है। एक आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता देता हूँ कि यूपीपीएससी के अंदर आपको एप्लीकेशन फॉर्म के सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज़ यहाँ पर लगने होते हैं, यानी कि आपके एप्लीकेशन की फीस रहेगी लगभग ट्वेंटी फाइव रुपीज़ मात्र। आपके ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के अंदर आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म को आपको यहाँ पर भरना होगा। परमानेंट आपकी भर्ती रहेगी, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट की भर्ती आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी। साथ में आपको मैं बता दूँ ये तो हो गई आपकी यूपीपीएससी की जो अपकमिंग वैकेंसी है, इनकी जो स्टाफ नर्स की पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। उसके बाद में यहाँ पर जो नेक्स्ट डिस्कस करेंगे कि एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में मैंने चर्चा कर दी है कि ट्वेंटी फाइव रुपीज़ आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी। बात करेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म आपके कब तक स्टार्ट होंगे यहाँ पर, तो आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म की जो स्टार्टिंग होगी वो यहाँ पर ये देख लीजिएगा कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म की लगभग आपकी स्टार्टिंग होने वाली है वो रहेगी जनवरी के आसपास आपके एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग होगी, जो कि आपको बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करवा रहा हूँ। आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने को मिलेगी, जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ कि जनवरी के आसपास आपके एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर स्टार्ट होंगे। आपको ये पहले ही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाऊँ क्योंकि आप अच्छे से यहाँ पर तैयारी कर सकें, इसलिए आपको पहले ही ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जा रही है कि आप क्या करें, आप तैयारी कर सकें, पहले से ही आपको ये अपनी जो तैयारी के अंदर जुट जाएं, क्योंकि बाद में आपको एकदम से तैयारी नहीं होगी। यहाँ पर आपके पहले आपको प्री क्लियर करना होगा, प्री के बाद में आपको मेन क्लियर करना होगा, ठीक है। अगर आपके प्री एग्जाम के अंदर आप क्लियर नहीं होते हो तो आप मेन एग्जाम के अंदर नहीं बैठ पाओगे, तो इसलिए आपको सबसे पहले प्री एग्जाम को क्लियर करना होगा, उसके बाद में आपको मेन एग्जाम को क्लियर करना होगा और इसके बाद में आपको फाइनली मेरिट लिस्ट के अंदर नाम आएगा और उसके बाद में आपको ज्वाइनिंग होगी। ये होगी आपकी कंप्लीट जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ कि जो सीएचओ की भर्ती है, यानी कि अपकमिंग जो सीएचओ की भर्ती है अलग अलग स्टेट के अंदर आपको देखने को मिल रही है। काफ़ी सूचनाएं मिल रही हैं कि और भी आपको सीएचओ की मेरिट बेस आधार पर, एग्जाम बेस आधार पर वैकेंसियां होने वाली है। तो सभी के बारे में चर्चा करेंगे, एक एक स्टेट के बारे में आपको बताने वाला हूं कि आपकी वैकेंसी कौन से स्टेट के अंदर कब तक आएगी और सभी स्टेटों की जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर, इस जो चैनल है इसके ऊपर आपको मिल जाएगी। एक न्यू इन्फॉर्मेशन आपको रिलीज हो रही है, एक अपकमिंग जो यूके की तरफ से आपको सीएचओ की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, उसके बारे में भी आपको डिटेल वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगा कि कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल्स रहेंगे इस इनकी पोस्ट को अप्लाई करने के लिए और कौन कौन कैंडिडेट यहाँ पर उस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकता है। तो यूपीपीएससी की स्टाफ नर्स की वैकेंसी से रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर दीजिएगा। Whatshap group, Telegram चैनल से जाकर जुड़ जाइएगा, जिससे आपको कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन वहाँ पर मिलती रहेंगी, कंप्लीटली अपडेट आपको वहाँ पर मिलती रहेंगी। और साथ में आपको कंप्लीटली जो सीएचओ से रिलेटेड जितने भी अपडेट हैं, एक वीडियो डिटेल वीडियो आपके पास आ रही है यूके सीएचओ से रिलेटेड, बड़ी ही इन्फॉर्मेशन निकला निकल कर आ रही है, उसके बारे में भी आपको चर्चा दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आपके क्या करना है ऑन जरूर कर लेना है, जिसके बाद आपके पास अपडेट पहुंचती रहे टाइम से। और बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को ऑन करना है, ठीक है। और वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर फैला दो। बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Thank you so much.